तो यह बहुत बड़ा संकेत है, लक्षण है कि आपका बच्चा गर्भ में बिल्कुल स्वस्थ है, बिल्कुल हेल्दी है, बिल्कुल सुरक्षित है। नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जानने वाले हैं गर्भ में आपका बच्चा बिल्कुल स्वस्थ है, हेल्दी है, इसके क्या लक्षण होते हैं, क्या संकेत होते हैं, आप अपनी प्रेगनेंसी में ऐसा क्या क्या देखते हैं जिससे कि आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हाँ जी मेरा बच्चा गर्भ में बिल्कुल स्वस्थ है और सुरक्षित है और आपके बच्चे का विकास अच्छे से हो रहा है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। बाकी देखो, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, वीडियो पसंद आएगा तो एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए अब जानते हैं। तो देखो जी, नॉर्मली आपका बच्चा गर्भ में बिल्कुल स्वस्थ है, इसका पता आप अपनी प्रेगनेंसी के सिक्स वीक से यानी कि छठे सप्ताह से लगा सकते हैं। वैसे तो हमें नॉर्मली जब हमारी प्रेगनेंसी का वन मंथ हो जाता है उसके बाद ही पता चलता है कि हाँ मैं प्रेग्नेंट हो गई हूँ। तो नॉर्मली छठा सप्ताह यानी कि लगभग डेढ़ महीने में आप पता लगा सकते हैं। तो सबसे पहला तरीका क्या है? सबसे पहला तरीका है आपका अल्ट्रासाउंड करवाना। जब आप अल्ट्रासाउंड करवाते हैं ना तो उसमें आपको आपके बच्चे का हार्ट बीट दिखाई देता है। तो हार्ट बीट से आप पता लगा सकते हैं कि आपका बच्चा कितना स्वस्थ है। तो देखो जी, स्टार्टिंग में छठे और सातवें सप्ताह में आपके बच्चे का हार्ट बीट बहुत कम रहता है, लगभग नब्बे से लेकर एक सौ दस मान सकते हैं हम, इतना ही बीट्स पर मिनट रहता है, यानी कि बी पी एम रहता है। अब नॉर्मली ज़्यादातर डॉक्टर क्या करते हैं कि आपका जो अल्ट्रासाउंड है ना वो नौवें सप्ताह से लेकर बारहवें सप्ताह के बीच में करवाते हैं, क्योंकि इस समय तक अच्छे से बच्चे का हार्ट बीट आ जाती है। तो इस समय बच्चे का हार्ट बीट कितना होना चाहिए? लगभग एक सौ दस से लेकर एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे तक बच्चे का हार्ट बीट हो सकता है। और नॉर्मली इस समय बच्चे का हार्ट बीट ज़्यादा ही रहता है, ठीक है। इसके बाद जब आप सेकंड ट्राइमेस्टर में यानी कि जब आप अपना सेकंड लेवल का अल्ट्रासाउंड करवाने जाते हैं तो उसमें बच्चे का हार्ट बीट कितना होता है? एक सौ दस से लेकर एक सौ साठ के बीच में आपको मिलेगा। नॉर्मली इतना ही बच्चे का इस समय आपको मिलता है, सभी बच्चों का इतना ही रहता है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है किसी किसी के साथ, नहीं तो नॉर्मली इतना ही हार्ट बीट मिलता है। और थर्ड ट्राइमेस्टर में यानी कि जब आपका आखिरी अल्ट्रासाउंड होता है, जो कि आप नॉर्मली नौवें महीने में करवाते हैं या फिर आठवें महीने के लास्ट में करवाते हैं, तो उस समय भी आपके बच्चे का हार्ट बीट एक सौ दस से लेकर एक सौ साठ के बीच में ही रहता है। तो इतना आपके बच्चे का हार्ट बीट है, ठीक से बच्चे की दिल की धड़कन चल रही है सामान्य गति से, जैसे कि नॉर्मली सभी बच्चों का चलता है, तो आपका बच्चा बिल्कुल स्वस्थ है। क्योंकि अगर आपके बच्चे के हार्ट बीट में कोई दिक्कत है, ऊपर नीचे बहुत ज़्यादा होता रहता है और बच्चा काफ़ी घबरा जाता है, तो दिल की धड़कन तेज़ हो रही है, कम हो रही है, बिल्कुल नॉर्मल नहीं है, तो इसमें घबराने वाली बात है। बाकी आपको जब भी डॉक्टर बुलाते हैं चेकअप के लिए जाइए, क्योंकि डॉक्टर कई बार आपको हार्ट बीट सुनाते भी हैं, खुद भी सुनती हैं, तो इससे आपको पता चल जाता है। बाकी अल्ट्रासाउंड में बहुत ही अच्छे से क्लियर हो जाता है। इसके अलावा जो देखिए जो दूसरा लक्षण है, जो दूसरा संकेत है, वो होता है आपके बच्चे का हलचल। अब देखो नॉर्मली आपको मालूम ही होगा या फिर नहीं मालूम होगा, आपका बच्चा चौथे महीने से या फिर पाँचवें महीने से हलचल करना शुरू कर देता है। कुछ बच्चे चौथे महीने से, कुछ बच्चे पाँचवें महीने से हलचल करते हैं। और देखिए स्टार्टिंग में जब आपका बच्चा बहुत छोटा रहता है और हलचल करना शुरू कर देता है तो आपको ना इतना महसूस नहीं हो पाता कि बच्चा हलचल कर रहा है। आपको ऐसा लगता है कि कुछ कुलबुलाहट सी हो रही है, फड़फड़ाहट सी हो रही है, गैस बन रही है। तो बहुत सारी महिलाओं के साथ ऐसा होता है, काम में बहुत व्यस्त होते हैं तो पता नहीं चल पाता। लेकिन बच्चा जैसे जैसे बड़ा होता है आपको अच्छे से हलचल महसूस होती है। और नॉर्मली ज़्यादातर महिलाओं को बीसवें सप्ताह से लेकर चौबीसवें सप्ताह तक अपने बच्चे की हलचल महसूस होना स्टार्ट हो जाती है। तो आपको अपने बच्चे की हलचल महसूस हो रही है तो मतलब ये है कि बच्चा स्वस्थ है। अब देखो जी, ये भी जानना ज़रूरी है कि बच्चा हलचल तो कर रहा है लेकिन सही कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है, कम कर रहा है, ज़्यादा कर रहा है, ये भी जानना ज़रूरी है। तो देखो नॉर्मली स्टार्टिंग में हलचल आपको कम महसूस होती है, लेकिन धीरे धीरे आपका बच्चा हलचल ज़्यादा करता है। छठे महीने में, सातवें महीने में बच्चे की हलचल बहुत ही अच्छे से महसूस होती है। आठवें महीने में, नौवें महीने में बच्चा हलचल कम करता है लेकिन बहुत ज़ोरदार हलचल करता है। यानी कि बड़ा हो जाता है तो पेट में ज़्यादा जगह नहीं होता कि बच्चा बहुत ज़्यादा घूम सके, और बच्चे का पोजीशन भी चेंज हो जाता है, हेड डाउन पोजीशन हो जाता है, बच्चे का सिर नीचे हो जाता है, बच्चा डिलीवरी वाले पोजीशन में आ जाता है तो बच्चा फिक्स हो जाता है। तो उसके बाद बच्चा ज़्यादा हलचल नहीं कर पाता, मतलब कि घूम नहीं पाता, ठीक है। हलचल करता है अपने पैरों से, अपने हाथों से हलचल करता है और आपको पेट के ऊपर के हिस्से में ज़्यादा हलचल महसूस होती है और बहुत ज़ोर से होती है। अब नॉर्मली ये कहा जाता है कि अगर आपको दो घंटे में दस से बारह बार अपने बच्चे की हलचल महसूस हो रही है तो मतलब ये कि बच्चा बिल्कुल स्वस्थ है। अगर आपको चौबीस घंटे के अंदर अपने बच्चे की हलचल महसूस नहीं हुई है तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। और मैं आपको यही सलाह दूंगी, आप हमेशा अपने बच्चे की हलचल पर नज़र रखें। इसके बाद जो तीसरा आपका लक्षण होता है, संकेत होता है, वो होता है आपके बच्चे का विकास, बच्चे का वज़न। अब देखो, जब भी आप अल्ट्रासाउंड कराने जाती हैं आपको आपके बच्चे का वज़न दिखाई देता है कि इतना वज़न का आपका बच्चा हो गया है। बाकी क्या होता है कि आपका पेट भी बढ़ता है। अगर आपका पेट अच्छे से बढ़ रहा है, जैसे नॉर्मली बढ़ता है, तो मतलब ये है कि आपका बच्चा बिल्कुल स्वस्थ है, क्योंकि बच्चे का वज़न सही तरीके से बढ़ रहा है। और नॉर्मली आपको मालूम ही होगा कि लास्ट तक आपके बच्चे का वज़न ढाई किलो से लेकर साढ़े तीन किलो तक का होना चाहिए, ये नॉर्मल वज़न माना जाता है। और ढाई किलो से कम है तो कम वज़न का, साढ़े तीन किलो से ज़्यादा है तो थोड़ा ज़्यादा वज़न का माना जाता है। तो सब आपको डॉक्टर बता देती हैं। बाकी आपके पेट का आकार कैसे बढ़ रहा है, इससे भी अंदाज़ा लगाया जाता है कि आपका बच्चा कितना स्वस्थ है। अगर आपको लगता है कि आपके पेट का आकार ठीक से नहीं बढ़ रहा है, वैसे तो डॉक्टर आपको ज़रूर बताएंगी, क्योंकि वो नापती हैं, देखती हैं, उनको सब पता रहता है। अगर उसके बाद भी लगता है कि पेट ठीक से नहीं बढ़ रहा है तो फिर डॉक्टर से बात कीजिए और देखिए कि क्या दिक्कत है। इसके बाद देखो जी, जब आपका बच्चा पेट में हेल्दी रहता है, स्वस्थ रहता है, तो आपके शरीर में बहुत सारे बदलाव होते हैं। पेट का आकार तो बढ़ता ही है, साथ ही साथ आपके स्तन के आकार में भी परिवर्तन आता है। आपका स्तन यानी कि ब्रेस्ट हर महीने थोड़ा-थोड़ा बढ़ता है और आपको हर महीने ही आपका ब्रेस्ट बढ़ा हुआ लगता है, ब्रेस्ट का साइज़ बढ़ जाता है, क्योंकि आपको आपके बच्चे को दूध पिलाना होता है तो उस हिसाब से आपका बॉडी अपने आप को तैयार करता है और आपके ब्रेस्ट का साइज़ बढ़ता है। अगर आपके स्तनों का आकार बढ़ रहा है तो उसका मतलब ये है कि आपका बच्चा स्वस्थ है। और देखिए ब्रेस्ट में बहुत सारे बदलाव होते हैं, ब्रेस्ट का आकार तो बढ़ता ही है, साथ ही साथ आपका ब्रेस्ट सेंसिटिव हो जाता है। बहुत सारी महिलाओं को आठवें नौ महीने में ब्रेस्ट से डिस्चार्ज भी होता है जो कि दूध होता है, और आप उसके लिए पैड वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हैं, ब्रेस्ट पैड का इस्तेमाल कर सकती हैं। तो बहुत सारी महिलाओं के साथ होता है, बहुत सारी महिलाओं के साथ नहीं होता। और आपके निप्पल का जो कलर है वो भी डार्क हो जाता है और उसके अलावा निप्पल का आकार भी बढ़ता है क्योंकि बच्चों को दूध पिलाना होता है। इसके बाद देखो जी क्या होता है कि जब आपका बच्चा बिल्कुल स्वस्थ रहता है तो उस समय आपको बहुत ही अच्छे से भूख लगती है। स्टार्टिंग की प्रेगनेंसी में मैं कह सकती हूँ कि शायद आपको भूख कम लगे, क्योंकि इस समय उल्टी होना, जी मिचलाना, जी घबराना, चक्कर आना, बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब रहती है, तो खाने का मन नहीं करता, खाते तो उल्टी हो जाती है। तो इस समय तो ठीक है, चलो भूख नहीं लग रही है, नहीं खाने का मन कर रहा है, ठीक है। लेकिन चौथे महीने से हर एक महिला को अच्छी मात्रा में भूख लगती है और बिल्कुल लास्ट की प्रेगनेंसी में थर्ड ट्राइमेस्टर में तो बहुत ही ज़्यादा भूख लगती है, थोड़ी थोड़ी देर में भूख लगती है। अगर आपको अच्छी मात्रा में भूख लग रही है तो मतलब ये है कि आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी है और आपको हेल्दी हेल्दी खाना खाना है, क्योंकि जितना हेल्दी खाना आप खाएंगे उतना ही फ़ायदा आपके बच्चे को और आपको दोनों को ही मिलेगा। और तनाव से दूर रहें, जितना हो सके खुश रहिए, टाइम पे खाइए, टाइम पे एक्सरसाइज कीजिए और अपने डॉक्टर के संपर्क में रहिए ताकि आप भी स्वस्थ रहें, आपका बच्चा भी स्वस्थ रहे और आराम से आपकी प्रेगनेंसी चल सके। बाकी मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, नमस्ते।